सो, इस वीडियो में हम लोग देखेंगे हमारा आधुनिक का जो अगला सीरीज है जो क्षेत्रीय राज्य से जुड़ा हुआ है। और इस क्षेत्रीय राज्य में हम लोग पढ़ेंगे क्या, तो हम लोग इस क्षेत्रीय राज्य में पढ़ेंगे पंजाब और मैसूर में जो भी राजनीतिक जो चेंजेस और जो बदलाव हुए हैं इसको हम लोग यहाँ पे देखेंगे। तो कुछ चीज़ों को हम लोग यहाँ पे देखेंगे जो आने वाले हमारा जो छियासठवीं का जो प्रारंभिक परीक्षा है इसके लिए काफ़ी ज़्यादा ये इंपॉर्टेंट सेगमेंट है। बहुत बार यहाँ से एक दो क्वेश्चन यहाँ से रिपीट हो रहा है, तो इसको हम लोग थोड़ा सा यहाँ पे देखते हैं हमारा जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। तो आपके लिए जो पहला क्वेश्चन यहाँ पर ये है कि जो सिख साम्राज्य था, ये जो सिख साम्राज्य था, इस सिख साम्राज्य का जो संस्थापक किसे माना जाता है? तो सिख साम्राज्य का जो संस्थापक है वो महाराजा रंजीत सिंह, रंजीत सिंह को माना जाता है। तो यहाँ पर वन लाइनर्स की तरह क्वेश्चंस हैं और इससे संबंधित कुछ इंपॉर्टेंट कंसेप्ट भी होंगे। महाराणा रंजीत सिंह जो थे ना, ये जो थे, इनका जो मिसल था ये सुकरचकिया समाज से, सुकरचकिया समाज या जिसे बोलते हैं मिसल से इनका ताल्लुकात था और इन्होंने अपने राज्य की राजधानी लाहौर को घोषित किया था। तो ये यहाँ पर बहुत इंपॉर्टेंट है। और इतना ही नहीं बल्कि यहाँ पर महाराणा रंजीत सिंह ने सबसे प्रसिद्ध जो कोहिनूर का जो हीरा था, ये कोहिनूर का जो हीरा था, इस कोहिनूर के हीरे को उन्होंने किससे प्राप्त किया था? तो ये शाह सुजा, शाह सुजा से इन्होंने कोहिनूर के हीरे की प्राप्ति की थी। तो यहाँ पर इनसे जुड़ा हुआ कुछ इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है ये, क्योंकि एक वन लाइनर में बहुत सारे चीज़ जो, बहुत सारे प्रश्न जो है यहाँ पे छुपे हुए हैं। तो चीज़ें जो है यहाँ से निकल कर आ रही हैं कि भाई क्वेश्चन जो है वो किसी भी फ्रेम से पूछा जा सकता है। तो सिख साम्राज्य के भाई संस्थापक कौन? महाराणा रंजीत सिंह। सुकरचकिया मिसल से ये इनका भाई संबंध था। अपने राज्य की राजधानी इन्होंने लाहौर को बनाया था और कोहिनूर की हीरे की प्राप्ति जो थी इन्होंने शाह सुजा से प्राप्त किया था। इसके बाद हम लोग अगले कंसेप्ट की तरफ चलेंगे। राणा रंजीत सिंह जो थे, रंजीत सिंह रंजीत सिंह के बारे में एक चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट मानी जाती है कि एक्चुअली इनका जो आँख था भाई, इनका जो नेत्र था वो उनके पास दोनों आँखें नहीं थी, उनका एक आँख जो थे वो एक आँख से अपंग थे। तो ऐसा उनका मानना था कि हर धर्म को वो एक समान देखते हैं। तो भगवान ने उनका जो दोनों आँख है भाई, इन दोनों आँख में से एक आँख भगवान ने उनकी रोशनी ले ली है, तो हर धर्म को उन, वो एक एक नज़र से देखते हैं, तो उनका नज़रिया एक है। तो इसलिए वो जो है उनका कुछ कंसेप्ट कुछ इस तरफ से था। तो ये जो है इनके बारे में काफ़ी ज़्यादा विशेषता है, क्योंकि क्वेश्चन जो आता है तो यहाँ पर स्टेटमेंट दे दिया जाता है और वहाँ पर ये पूछा जाता है कि इस स्टेटमेंट का जो सीधा कनेक्शन है वो किस शासक से है। तो यहाँ पर रंजीत सिंह, राजा रंजीत सिंह, यहाँ पर ऑप्शंस टिक होगा। इसके बाद अठारह सौ पैंतालीस, 1845 का जो यहाँ पर जो ईस्वी है, इसमें सबसे इंपॉर्टेंट क्या है कि भाई प्रथम आंग्ल युद्ध, जिसे आंग्ल सिख युद्ध भी बोलते हैं, आ, आंग्ल सिख युद्ध के नाम से भी जाना जाता है। तो इस युद्ध के दौरान भारत का जो गवर्नर जनरल था वो कौन थे? भारत में उस समय गवर्नर कौन थे भाई ब्रिटिश शासनकाल के? तो ये जो थे ये लॉर्ड हार्डिंग, ये लॉर्ड हार्डिंग प्रथम इस समय ये भारत के शासक के रूप में कमान संभाल रहे थे। तो सबसे ज़्यादा यहाँ से इंपॉर्टेंट है, ये बहुत बार BPSC में पूछा भी गया है कि लॉर्ड हार्डिंग प्रथम जो थे वो किस युद्ध के दौरान प्रथम, द्वितीय, तृतीय, तो ऐसा जो था, तो यहाँ पर ऑप्शन जो है आपका प्रथम आंग्ल सिख युद्ध होगा। इसके बाद हम लोग आगे बढ़ते हैं। महाराजा रंजीत सिंह, महाराणा रंजीत सिंह के उत्तराधिकारी, उत्तराधिकारी कौन थे? तो इसका जो ऑप्शंस है बहुत सारा दिया है, बट इसका सही आंसर है खड़क सिंह। खड़क सिंह। यहां पर मैं क्वेश्चन दे रहा हूं तो आप लोग कमेंट जरूर करें। क्वेश्चन के बीच और आंसर्स के बीच का जो समय है उस समय के दौरान जरूर से कमेंट करें और कमेंट करें और बताएं सही आंसर्स क्या है। इसके बाद क्योंकि क्वेश्चंस जो हैं कुछ इस तरह से हैं, क्योंकि इनका जो कंसेप्ट, इनका जो फोकस है वो ये है कि एक क्वेश्चन से बहुत सारे क्वेश्चंस जुड़े हुए हों। अब सबसे बड़ा कुछ संधियों को हम लोग देखते हैं, कुछ महत्वपूर्ण कुछ महत्वपूर्ण संधि, तो इन संधियों को हम लोग थोड़ा क्रम सूची से, क्रमबद्धित सूची से हम लोग देखते हैं, क्योंकि ये बहुत बार पूछा गया है। तो सबसे पहला क्या है भाई? पुरंदर की संधि। पुरंदर की संधि, यहाँ पर डेट में बहुत कंफ्यूजन होता है। तो पुरंदर की संधि जो है इसका संबंध 1665 ईस्वी से है। इसके बाद बडगांव की, बडगांव की संधि, तो बडगांव की संधि का जो यहाँ संबंध है वो सत्रह सौ नवासी ईस्वी से है। अभी हम लोग यहाँ पर फोकस कर रहे हैं कि हमारा एमसीक्यू का क्वेश्चंस कितना हो सकता है, क्योंकि समय हमारे पास कम है, तो हम कंसेप्ट के पीछे अभी फोकस कम, क्योंकि हमारा मेंस अभी हुआ है। तो यहाँ पर प्रीलिम्स से संबंधित कुछ क्वेश्चंस बहुत हैं और एक एक करके हम लोग सारे क्वेश्चंस को हम लोग देखेंगे भी। इसके बाद सालबाई, सालबाई की संधि, सालबाई की संधि कब हुआ है भाई? तो ये जो संधि है ये सत्रह सौ बयासी ईस्वी में ये संधि हुआ। इसके बाद देवगांव, देव, देवगांव की संधि, तो ये देवगांव की संधि कब है भाई? इसका संबंध जो है ये अठारह सौ तीन ईस्वी से है, ठीक है। और बहुत इंपॉर्टेंट पूना की संधि, पूना की संधि, तो ये जो पूना की संधि है ये कब है भाई? इसका संबंध 1817 ईस्वी से है। तो डेट में बहुत बार कंफ्यूजन होता है। और लाहौर की संधि, ये लाहौर रंजीत सिंह के राज्य की राजधानी, तो इसकी संधि का संबंध जो है वो कौन से वर्ष से है? तो इसका संबंध 1806 ईस्वी से है। तो यहाँ पर ये कुछ महत्वपूर्ण संधियाँ हैं जिसे हमें याद करना है, क्योंकि ये कॉन्सेप्ट बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत बार रिपीट है, डायरेक्ट क्वेश्चन है। प्रीलिम्स में बस हमें फोकस ये करना है कि हमें सेफली बहुत अच्छे ढंग से यहाँ पर क्वेश्चंस को टिक करना है और स्कोर करने हैं। अगर हम लोग यहाँ पर आसानी से अगर, अगर प्रीलिम्स के पेपर में 110 तक का स्कोर अगर कर लेते हैं तो बहुत अच्छे ढंग से हम लोग मेंस की तैयारी में लग सकते हैं, क्योंकि आप जानते हैं भाई कि BPSC कुछ आयोग जो है भाई हमारा कुछ क्वेश्चंस को रखता है, कुछ क्वेश्चंस को एलिमिनेट करता है। तो उस केसेस में यहाँ पर बहुत इंपॉर्टेंट ये है कि हम लोगों को 10 नंबर एक्स्ट्रा बेनिफिट पर यहाँ पर प्रीलिम्स को देना है, ताकि हम लोग गिरेंगे भी तो हमारा 100 नंबर तो फाइनल है। और इसमें आधुनिक इतिहास का तो बहुत इंपॉर्टेंट रोल है, बहुत महत्वपूर्ण योगदान है।
अब हमारा कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस यहाँ पर यह है कि द्वितीय द्वितीय आंग्ल सिख युद्ध, द्वितीय आंग्ल सिख युद्ध किस गवर्नर जनरल के कार्यकाल में हुआ था? तो ये द्वितीय आंग्ल सिख युद्ध भाई किस गवर्नर जनरल के कार्यकाल में हुआ था? तो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो ये जो है इसका उत्तर ये होगा कि लॉर्ड डलहौजी। इसके बाद सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये है, सिख साम्राज्य का अंतिम शासक, सिख साम्राज्य का अंतिम शासक कौन है भाई? अंतिम शासक कमेंट करें जल्दी से, मैं आपके कमेंट का इंतजार कर रहा हूं। तो सिख साम्राज्य का अंतिम शासक दलीप सिंह को घोषित किया गया। तो इसके जो अंतिम शासक थे वो कौन है भाई? दलीप सिंह। इसके बाद स्वतंत्र राज्य के रूप में मैसूर की स्थापना किसके द्वारा की गई? तो मैसूर जो है, जब भी मैसूर का यहाँ प्रश्न आएगा, इस राज्य का जो सीधा स्थापना के बारे में अगर बात किया जाए तो ये एक स्वतंत्र राज्य के के अंतर्गत घोषित अगर किसी ने किया है तो वो कौन है? वो है हैदर अली। तो यहाँ से हम लोग बहुत क्वेश्चंस को देख रहे हैं, लगातार क्वेश्चंस आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। अब देखिए एक एक बहुत महत्वपूर्ण वर्ष है तेरह January अठारह सौ उनचास। इस अंतराल में चिलियावाला युद्ध, पहले तो ये चिलियावाला युद्ध जो है इसका जो वर्ष है आपको पता होना चाहिए अठारह सौ उनचास और तेरह January, चिलियावाला युद्ध। तो तेरह January अठारह सौ उनचास को चिलियावाले युद्ध में अंग्रेजी सेना का नेतृत्व किसने किया था? तो इस दौरान अंग्रेजी सेना का जो नेतृत्व है वो लॉर्ड गफ ने किया था, लॉर्ड गफ। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और इसके साथ कुछ और भी यहाँ महत्वपूर्ण प्रश्न आपके साथ यहाँ पर आपके सामने में है। तो सबसे बड़ा यहाँ पर क्वेश्चन ये है कि आपको जितने भी जो मैसूर, एंग्लो मैसूर वार हैं उन सब का डेट आपके पास आपको याद होना चाहिए। और यहाँ पर एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि ये मद्रास संधि, मद्रास संधि मद्रास संधि का जो सीधा कनेक्शन अगर है तो वो कौन से युद्ध से है? तो ये है प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध से है। मुझे कमेंट में बताएं कि ये प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध का अंतराल कब था और इस दौरान बंगाल का गवर्नर कौन था। इस प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध के दौरान बंगाल का गवर्नर कौन था? तो बंगाल का गवर्नर, बंगाल का गवर्नर इस युद्ध के दौरान कौन था? तो इस युद्ध के दौरान बंगाल का गवर्नर कौन था भाई? लॉर्ड वेरेल, वेरेल, वेरेल्स, लॉर्ड वेरेल्स। तो यहां से ये क्वेश्चन है, थोड़ा सा अनकॉमन क्वेश्चन भी यहां पर पूछा जाता है। देखिए ट्रेंड जो है थोड़ा सा चेंज हो रहा है। जो पहले का क्वेश्चन हुआ करता था वो डायरेक्ट क्वेश्चन था, बट अभी के समय में BPSC टारगेट करता है कि कुछ अनकॉमन। अब ये प्रथम मैसूर वार, द्वितीय मैसूर वार यहाँ पर सबको पता है, बट थोड़ा सा यहाँ प्रॉब्लम क्या है, इनडायरेक्ट क्वेश्चंस हो रहे हैं। क्वेश्चन वही है, कुछ टॉपिक्स वही है, सिलेबस वही है, बस थोड़ा सा पूछने का इनका ढंग अब बदल रहा है और यही कट ऑफ को कहीं ना कहीं थोड़ा सा प्रभावित करता है भाई। तो हम लोगों को सब तरह से यहाँ पर तैयार होकर जाना है। इसके बाद वारेन हेस्टिंग, वारेन हेस्टिंग, तो वारेन हेस्टिंग जो थे ये बंगाल के गवर्नर थे और ये बंगाल के गवर्नर द्वितीय युद्ध के समय, द्वितीय जो इनका आंग्ल मैसूर युद्ध था, द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध, उस समय ये बंगाल के गवर्नर जनरल थे। तो ये चीज क्लियर होना चाहिए। और यहां पर मैसूर का शासक कौन था? तो ये हैदर अली। तो ये कंसेप्ट सब लोगों को क्लियर होना चाहिए। तो I hope कि आज के सेशन में कुछ क्वेश्चंस हमने जो किया है, ये हमने वन लाइनर्स के क्वेश्चंस को किया है। आप जरूर लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट करें कि आज का सेशन जो हमारा जो वीडियो है, इस वीडियो से आप लोगों को आ, कैसा लगा तो रिप्लाई करें। और बहुत जल्द हम लोग और भी वीडियो सीरीज़ को लेकर आएंगे। और डिस्क्रिप्शंस, हमारा फोकस है कि बस शॉर्ट डिस्क्रिप्शन करेंगे और इसके बाद बहुत सारे कंसेप्ट्स को मैं लाऊंगा। So thank you for watching this video.